इनको वेटिंग वालों को भगाओ। वेटिंग वालों को। जाओ। चलो। waiting ticket बंद हो गई अब। अब वेटिंग अलाउड भी नहीं है ना? बस अब वेटिंग अलाउड नहीं।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम maqsood और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल techie help tips. क्या आपको पता है कि window waiting ticket पर railway का अब नियम बदल चुका है? अगर आप इसके बारे में नहीं जानते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए तो आपको पता चल जाएगा कि क्या अब विंडो के waiting ticket पे यात्रा आप कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। Window waiting ticket कौन से टिकट होते हैं? वो टिकट जिसको आप railway counter से जाके खरीदते हैं उसको कहा जाता है window waiting ticket. पहले क्या था कि अगर आपने विंडो से waiting ticket ले लिया तो आप वैध थे और आप स्लीपर कोच में आसानी से यात्रा कर सकते थे। लेकिन 1 जुलाई से यह नियम जो है बदल गया है। अब railway के मुताबिक अगर आपने एक waiting ticket लिया और ये आखिरी वक्त तक कंफर्म नहीं हुआ तो यात्रा करना गैर कानूनी होगा, मतलब आपके पास टिकट होते हुए भी टिकट नहीं है। और पहले यह भी था कि अगर आपके पास एसी का waiting ticket है तो आपका टिकट वैध होता था और आप यात्रा कर सकते थे। और वहीं सबको पता है कि अगर ऑनलाइन टिकट होता था तो वो बिल्कुल भी वैध नहीं होता था, वो वैसे ही वेटिंग अगर है तो ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाता था। और अगर आप ट्रेन पे चढ़ते थे तो कहा जाता था कि आप विदाउट टिकट हैं। अब जो 1 जुलाई से नियम बदले हैं, अगर आप विंडो या फिर कहूँ खिड़की से टिकट लेते हैं और वो टिकट आपका कंफर्म नहीं होता है तो मैं रिक्वेस्ट तो यही करूंगा कि आप उसको 4 घंटे पहले, 3 घंटे पहले आप उसको कैंसिल करा लें, मतलब जब तक चार्ट प्रिपेयर नहीं होता है आप उसको कैंसिल करा लें। अदरवाइज इसमें क्या हो गया है कि आपको विंडो टिकट, आपने waiting ticket लिया है तो आपको स्लीपर जो कोच है उससे उतारा जा सकता है। और अगर आप पकड़े गए तो ये अधिकार है कि आपसे टीटी 440 रुपये तक का जुर्माना ले सकता है। और एक अधिकार जो टीटी को दिया गया है वो ये है कि अगर कोई भी पर्सन स्लीपर कोच में waiting ticket लेके चलता है तो उसको नेक्स्ट स्टेशन आने तक रोका जाएगा और जब नेक्स्ट स्टेशन आएगा तो टीटी उसको कहेगा कि आप जनरल कोच में जाके सफ़र कर लें। और अगर आप नहीं करते हैं तो आपको उतारने का अधिकार टीटी को है, वो आपको उतार भी सकता है। तो ध्यान रखें कि अगर आपके पास विंडो का waiting ticket है तो बहुत सोच समझ कर आप स्लीपर कोच में चढ़ें। हो सकता है ये सब प्रॉब्लम्स आपको फेस करनी पड़े। उस केस में यही है कि अगर आपकी टीटी से कोई बात बन जाती है तो वेल एंड गुड, अदरवाइज आपको जनरल कोच में सफ़र करना पड़ सकता है। और अगर आप लंबे रूट पे सफ़र करेंगे तो वहाँ पे बिल्कुल ध्यान रखें, या फिर अगर आप नॉन स्टॉप ट्रेन पे सफ़र कर रहे हैं तो वहाँ भी इस चीज़ का ध्यान रखें। तो आपको मेरा ये वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसको लाइक ज़रूर करें और आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आपके पास एक विंडो का waiting ticket है, मान्य नहीं होगा स्लीपर कोच में, आपको जनरल कोच में ही सफ़र करना पड़ेगा और टीटी के ऊपर है वो आपको उतार भी सकता है और आपको जनरल कोच में भेजने की अथॉरिटी उसके पास है, वो भेजेगा ही भेजेगा, उतार के कहेगा आप चले जाओ। दूसरी चीज़, वो आपसे जुर्माना भी ले सकता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें।